नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। कल जो हमने बस का और पुलिया का आपको सटीक जानकारी दी थी, उसमें से आपकी ही कमेंट्स को हमने आधार बना के ये पॉइंट ऑफ व्यू किया है कि क्या इस पे कुछ सुधार किया जा सक जा सकता है। सबसे पहले कुछ भी कभी भी हो सकता है, इसलिए हमें हमेशा ये धन्यवाद मानना चाहिए कि जिस पल हम जी रहे हैं वो पल सबसे महत्वपूर्ण पल है और बेहतरीन पल है। सुनने में ये आ रहा है कि एक नर्स हॉस्पिटल के लिए जा रही थी उसी बस में जिस बस की ये घटना है, लेकिन जिस हॉस्पिटल में वो जा रही थी ड्यूटी करने, उसी हॉस्पिटल में उसके शव को ले जाया गया और हमेशा जो उसके साथ में जो चिकित्सक काम करते हैं उन्हीं चिकित्सकों को उसे मृत घोषित करना पड़ा। कितनी बड़ी बात है ये। आप सोच सकते हैं कि जब वो नर्स अपने घर से निकली तब उसे ये नहीं पता था कि हॉस्पिटल में जाके वो क्या-क्या करेगी। शायद उसके कई अरमान थे कि हॉस्पिटल में जाके आज वो इस प्रकार की एक्टिविटी करेगी, लेकिन उसे ये नहीं पता था कि जो हमेशा उसके साथ हंसते हैं, खेलते हैं, मुस्कुराते हैं, वही लोग मुझे आज उसी हॉस्पिटल में मृत घोषित कर देंगे। बहुत दुख की बात है, बहुत विडंबना की बात है दोस्तों। इसलिए जिस पल को जी रहे हैं वो बहुत ही बेहत-, बेहतरीन पल है और उस नर्स के परिवार वालों को, उनके रिश्तेदारों को, उनके दोस्तों को भगवान हिम्मत दे, ढांढस बंधवाए, ऐसी उम्मीद करते हैं कि उन्हें सबल प्रदान करें। चलिए हम कमेंट्स लेते हैं। कमेंट है, एक कमेंट आया है जिसमें ये लिखा है कि हम पे एक बात बोली है कि उलझाए रखने की बात आप कर रहे हो। हमने सटीक बात बोली है कल के वीडियो में, उलझाने वाली कोई बात नहीं है। पॉइंट टू पॉइंट हम बात करेंगे। पहले जो भाई ने लिखा है वो पढ़ लेते हैं कि सिर्फ Laxmanghargh नहीं, संपूर्ण शेखावाटी में लोक परिवहन बस के मालिकों की दादागिरी मचा रखी है, क्योंकि उनको स्थानीय एमएलए राजनीतिक नेताओं का संरक्षण प्राप्त होता है। तो ये बसें किसी वर्तमान या भू भूतपूर्व सरपंच, प्रधान, जिला प्रमुख की होती है। अब ये बहुत बड़ी सच्चाई है जो ये भाई बता रहा है। जिनके ड्राइवर या कंडक्टरों का व्यवहार भी सभी के लिए आपत्तिजनक होता है, अपमानजनक होता है। किसी भी सवारी को इंसान तो समझना दूर, वो जानवर भी नहीं समझते। इसलिए शेखावाटी में चलने वाली लोक परिवहन की बसें कोई भी हादसा कर सकती है। अगर मेरी बात किसी को लगती है कि गलत है तो वह व्यक्ति बस में यात्रा कर इस बात का परीक्षण कर सकता है। ये बात भाई ने बहुत बड़ी बात बोली है। अब ये जो बात बोली है एक प्रकार से इस पे गौर करने वाली बात है।
कि क्या भूतपूर्व सरपंचों की बसें चल रही है, क्या यहाँ के प्रधानों की बसें चल रही है और उनको यहाँ के विधायकों का संरक्षण प्राप्त है? अगर है तो फिर वो गलत कर रहे हैं। इंसान को इंसान समझना, जानवर के बराबर समझना, और वो तो ये कह रहे हैं कि जानवर भी नहीं समझते, तो ऐसे में हम यूँ मान सकते हैं कि दादागिरी वाली बात तो सामने कहीं ना कहीं आ ही जाती है। अगर ऐसा है तो प्रशासन को इसमें बिल्कुल कार्रवाई करनी चाहिए और प्रशासन के कुछ लोगों को सादी वर्दी में जाकर के बस में यात्रा करनी चाहिए और ऐसी विसंगतियों को दूर करना चाहिए। हम कभी ये नहीं कहते कि मुआवजा नहीं देना चाहिए, मुआवजे मुआवजे का ऐलान नहीं करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए, जो कि पहले की सरकारें करती आई है, आपको भी करना चाहिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आगे से ऐसी घटना न हो, इस बात की जिम्मेदारी कौन लेता है? शायद मेरे हिसाब से कोई भी वो जिम्मेदारी नहीं लेता। आज दिवाली है और दिवाली के दिन उन घरों पे कोई दीपक नहीं जलेगा। दोस्तों सोचिएगा ज़रूर कि किसकी गलती थी, कैसे थी, क्यों थी। क्या उनके परिवारों को हक नहीं है? कितने सपने थे उनके बच्चों के, कितने सपने थे कि हम पटाखे जलाएंगे, दिवाली पे मिठाई खाएंगे, लेकिन नहीं, इस बार वो कुछ नहीं कर सकते। सोचिए ज़रूर, बहुत भयंकर दुख होता है, किसी के घर पे बीतती है तभी पता चलता है कि कितना बड़ा दुख हो चुका है। अब दूसरी कमेंट्स है, सर ये सेम ही इन्होंने लिखा है, इनकी कमेंट्स को हमने ले लिया है। मालिकों ने यूनियन बना रखी है, ऐसा भी ये कह रहे हैं। और अगर इस स्टैंड पे आने से ज़्यादा देर लगती है तो ड्राइवर को अपनी जेब से पलटी देनी पड़ती है। ये कितनी सच्चाई है इसकी हम पुष्टि नहीं करते हैं। तो इसके बाद ड्राइवर अपनी जेब से पलटी देनी पड़ती है, इसी वजह से ड्राइवर को ड्राइवर दौड़ा रहा था। इसकी मुख्य वजह यही है, यूनियन यूनियन वाले आए दिन गुंडागर्दी करते हैं। ये बात कहाँ तक सत्य है, प्रशासन को इसकी जांच करनी चाहिए। बस कहाँ से निकली है, अगर लेट हो जाए तो फिर ड्राइवर को अपनी जेब से पलंटी देनी पड़ेगी। अगर ऐसा कोई यूनियन वालों ने गुंडागर्दी बना रखी है तो इस यूनियन को बंद कर देना चाहिए। इस यूनियन के आपराधिक जो लोग हैं, जो अपराध कर रहे हैं, ऐसे लोगों को कानून का शिकंजा कसना चाहिए, ऐसे लोगों पर कार्रवाई होनी चाहिए। क्योंकि अगर ड्राइवर को मानसिक स्थिति अगर आपने पैदा कर दी और अगर वो अपनी जेब से रोज़ पलंटी देने लग गया तो फिर जाहिर सी बात है वो दौड़ाएगा। अगर इसमें सच्चाई है तो प्रशासन को ऐसे लोगों को सलाखों के पीछे ज़रूर पहुंचाना चाहिए, क्योंकि वापस ऐसी घटना वापस न हो। अब एक कमेंट आया है, जगदीश प्रसाद जी बोल रहे हैं कि पहले धीरे धीरे चलाते हैं बस को, फिर पलंटी से बचने के लिए तेज़ चलाते हैं, न हार्ट अटैक आया न कुछ और। ये जगदीश प्रसाद जी कह रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे थे बस के जो ड्राइवर है उसको हार्ट अटैक आ सकता है, इसकी वजह से ये हुआ है। परंतु अगर हार्ट अटैक आता तो कंडक्टर यहाँ पर कहता, हार्ट अटैक जब आता है तो दर्द पहले से हो सकता है, और या वो किसी को बताता, अपने आसपास बैठे व्यक्ति को बताता। लेकिन कंडक्टर ने इस बात से साफ मना किया है। उसने ये कहा कि मैंने मना किया तीन चार बार, पता पता नहीं क्या हुआ, रोज़ हमेशा धीरे चलाता है लेकिन आज ही वो तेज़ चला रहा है। हम भी मानते हैं ड्राइवर का परिवार है, हम भी मानते हैं ड्राइवर की फैमिली है, हमारी उनके प्रति भी सहानुभूति है, लेकिन सीधी सी बात है कि जो बस को चलाता है उस बस में कई और भी ज़िंदगियाँ थी, तो हमें कड़वा बोलना पड़ेगा, चाहे किसी को अगर बुरा लगे तो भले ही लगे, क्योंकि बाकी की ज़िंदगियाँ ड्राइवर के हाथ में थी। और पलंटी से बचने के लिए अगर ये बात सत्य है तो इसमें ड्राइवर को भी समझना चाहिए कि भाई क्या हो रहा है, दूसरों की ज़िंदगियों का हमने ठेका थोड़ी ले रखा है। विक्रम सिंह कह रहे हैं कि इस रूट पर एक भी बस रोडवेज नहीं चलती है, इसके कारण यह है कि निजी प्राइवेट बसें चलती है, वो किसी न किसी रूप से विधायक का संरक्षण है जो प्राप्त है, जिनकी वजह से लोग न केवल बिना परमिट के चलते हैं बल्कि किराए की लूट मचा रखी है। ये देखिए आप, बार बार यही बात सामने आ रही है कि भाई कुछ ना कुछ तो दिक्कत है इसके अंदर, जो लग रहा है वो दिक्कत है और लोगों को लगता है लेकिन लोग बोल नहीं पाते हैं। इसलिए ये एक मंच है अपनी राय रखने का, और प्रशासन को ऐसी कमेंट्स पर भी ध्यान देना चाहिए जो लोग कह रहे हैं, और जो आप यहाँ कमेंट्स करने की जिद्दोजहद कर रहे हैं, अगर यही आप एक एप्लीकेशन देके नज़दीकी थाना में या आरटीओ ऑफिस में जमा कराएं, वहाँ पर एक गुप्त पेटिका होती है, उसमें आपका नाम वाम भी नहीं जाता, वहाँ पे आप शिकायत कर सकते हैं। आप वन एट वन पर शिकायत कर सकते हैं। वन एट वन एट पर शिकायत करने पर वो तुरंत आपकी कार्रवाई भी होती है, पंद्रह दिन का समय होता है, उसके अंदर आपको वापस कॉल भी आता है। तो ये सारी प्रोसेस है। अगर यही आदमी अगर यहाँ करने की बजाय अगर आप लोग सब वन एट वन पर या निजी जो एक पेटिका होती है जिसमें आप शिकायत कर सकते हैं, डाक कर सकते हैं, कई ऐसे विकल्प हैं जिसमें आपका नाम कभी सामने नहीं आएगा। अगर ऐसा करें तो शायद आने वाली दिनों में ज़िंदगियाँ बच सकती हैं, और ये रियली है। अब हम बात करते हैं धीरे धीरे उस क्षेत्र की जिसके अंदर हमें लगता है कि आप सबको सोचना चाहिए। अगर प्लंटी वसूल कर रहे हैं तो प्लंटी कौन वसूल कर रहा है? ऐसी कौन सी यूनियन होगी जिस यूनियन को कोई फर्क नहीं पड़ता कि कितनी जिंदगियां खराब हो चुकी हैं? ऐसी कौन सी यूनियन इस दुनिया में आ चुकी है जिसको ये तक पता नहीं? अगर यूनियन के परिवार से कोई जाता तब यूनियन वालों को पता चलता कि आखिर मौत क्या होती है, आखिर ज़िंदगी क्या होती है। ये क्या यूनियन बना रखी है? Laxmanghargh के अंदर ऐसी लापरवाही क्या संदेश देती है?
रियलिटी तो ये है कि प्रशासन अपनी आंखें बंद कर चुका है, प्रशासन को कोई मतलब नहीं है। जैसे ही ये बात उठी, प्रशासन हरकत में आया, दो दिन इधर उधर होंगे, तीसरे दिन सब पैसे से मैनेज हो जाएगा सिस्टम और उसके बाद में वही गलतियां वापस दोहराई जाएगी जब तक कोई नई गलती न हो। जब तक हमारे देश में इस प्रकार की गलतियां होने लगेगी, होती रहेगी, तब तक के मैं मान सकता हूं कि हमें कोई ना कोई ऐसी दुर्घटना देखने को मिलेगी। आज Laxmanghargh में हुआ है, कल कहीं और होगा। तो इससे बेहतर है कि आप किसी एक घटना से अपना बचाव क्यों नहीं कर सकते? क्या उस पर पूरी कमेटी नहीं बैठा सकते? क्या उस पर पूरी आप निगरानी नहीं रख सकते? क्या प्रशासन के लोगों को इतना हक नहीं है कि वो लोगों की ज़िंदगियों को बचाने में तो लगे लगे, लेकिन साथ में जो ज़िंदगियां गई है उनके बारे में सोचा जाए? लेकिन मेरे हिसाब से प्रशासन मौन हो जाता है और प्रशासन के मौन होने के बाद में ही ये सारी गड़बड़ियां शुरू होती है। यहाँ पर बड़े-बड़े अधिकारी को घूस दे दी जाती है और वो लोग मुंह पर ताला लगा के आराम से चले जाते हैं। और यही वजह है कि दो दिन बातें होगी, फिर इसको रद्दी की टोकरी में डाल दिया जाएगा। जैसे पहले चलता रहा है वैसे ही सिस्टम वापस चलेगा। धरना भी चल रहा है, लोग आग बबूला हो रहे हैं, कितने दिन होंगे? आखिर अधिकारी आएंगे जनता के बीच में, कहेंगे आप धरना हटाएं, आपकी क्या मांग है, कितने सूत्री मांग है। वो मांग का एक प्रपत्र दिया जाएगा, प्रपत्र देने के बाद में आपको बता दिया जाएगा कि ये लो जी, काम कंप्लीट हो चुका है, कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हम बैठे हैं ना, आपकी नौ सूत्री मांग है, हम आपकी सात सूत्री मांग को करेंगे, कंप्लीट करेंगे, इतने दिन का हमें टाइम दीजिए। धरना ख़त्म हो जाएगा, लोग अपने अपने काम में चले जाएंगे और लोगों को पता लगेगा कि भाई सात सूत्री मांग तो ये अधिकारी कर ही देगा। लेकिन दावे और गारंटी के साथ तो हम ये कह सकते हैं कि कभी उन सूत्री मांगों को ढंग से देखा ही नहीं जाता। एक फॉर्मेलिटी के तौर पर उन पर कार्यवाही की जाती है, दो चार लोग मुख्य मुख्य उस भीड़ में से बना लिए जाते हैं और बनाने के बाद में उनसे बातचीत की जाती है कि भाई हम पूरी भीड़ को जवाब नहीं देंगे, हम सिर्फ और सिर्फ आपको ही जवाब देंगे, आप कौन हो क्या हो हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हम आपको ही टारगेट करेंगे। भीड़ चली जाती है, दो तीन लोगों को वो बहला लेते हैं, बता देते हैं कि हमने अब तक ये किया, हमने अब तक ये किया, ये हो चुका है, ये हो चुका है। लेकिन कार्यवाही के नाम पर अगर कार्यवाही करते हैं तो एक दो कार्यवाही करके ठप हो जाते हैं, इसके बाद में कोई भी सवाल खड़ा नहीं करता है। दोस्तों, जब तक ये सवाल खड़े नहीं होंगे तब तक ऐसी घटना होती ही रहेगी।
और जहाँ तक ये बस यूनियन की दादागिरी है, ये किसी बाप की लाइफ नहीं है, ये किसी के बाप की ज़िंदगी नहीं है कि आप मन में आए उस पर प्लंटी लगा दें, आप मन में आए जब जी चाहें तब ज़िंदगी छीन लें। हकीकत में जो दोषी है हमारी नज़र में वो ये लग रहा है कि अगर ये सच बात है कि बस यूनियन वालों ने एक यूनियन बना रखी है और अगर ड्राइवर लेट होता है तो उस पर पेनल्टी लगाई जाती है, ऐसे लोगों को सलाखों के पीछे डालना चाहिए। आपको क्या लगता है आप ज़रूर बताएं। हैप्पी दिवाली सबको, रब्बा खैर शब्बा खैर, जय हिंद।